हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Aj Medicines पे। मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नई वीडियो के साथ फिर से हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है ornof tablet. Ornof tablet के मैं आपको use, dose, benefit, side effect सब कुछ बताऊंगा। आप बने रहिए इस चैनल पे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, वीडियो कर लो लाइक, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो इस चैनल पर अपलोड करता हूं। तो बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो वो आप तक नोटिफिकेशन के थ्रू जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। Ornof tablet दो दवाओं से मिलकर बनी एक एंटीबायोटिक दवा है, जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से बैक्टीरियल इन्फेक्शन और पैरासाइट इन्फेक्शन के कारण होने वाली प्रॉब्लम्स में इसे यूज़ किया जाता है, जैसे कि पेट में इन्फेक्शन या फिर किसी को दस्त लग जाए। इसके अलावा और किन किन प्रॉब्लम्स में इसके benefits देखे जाते हैं वो मैं आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा, और ये भी बताऊंगा इसे लेने का सही तरीका कि अगर आप बच्चों को देना चाहते हो तो किस तरीके से आप इसे दे सकते हो। तो आप वीडियो में बने रहिए। फिलहाल मैं आपको दिखाता हूँ इसकी पैकेजिंग, आप स्क्रीन पर देख रहे होगे। Ornof tablet, ये एक पत्ते में दस टैबलेट होती हैं और इस एक पत्ते का प्राइस है लगभग एक सौ तीस रुपये, यानी one hundred thirty rupees only. Company इसे बनाती है अरिस्टो फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड। कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है ऑफ्लोक्सासिन दो सौ एम जी और इंडाजोल पाँच सौ एम जी। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ इसे यूज़ करने का सही तरीका। दोस्तों, इस टैबलेट का इस्तेमाल बच्चों को अगर आप देना चाहते हो तो आधी टैबलेट सुबह, आधी टैबलेट शाम को खाना खाने के बाद या खाना खाने से पहले आप कभी भी दे सकते हो। एक बात का ध्यान रखें, बच्चे की उम्र छः साल से तेरह साल के बीच होनी चाहिए, और अगर आप तेरह साल से ऊपर के लोगों को देना चाहते हो तो इस टैबलेट की मात्रा एक टैबलेट सुबह, एक टैबलेट शाम को खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद आप कभी भी दे सकते हो। तो इस तरीके से इसे देना होता है। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि जो भी प्रोडक्ट हम यूज़ करना चाहते हैं उसके Side effect हमें मालूम होने चाहिए, साथ साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चाहिए। और अगर आपका कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। हो सकता है रिप्लाई करने में थोड़ी देरी हो जाए, लेकिन मैं जवाब ज़रूर दूंगा। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ किन्हें इसका इस्तेमाल अपनी मर्जी से नहीं करना चाहिए। जो महिला प्रेग्नेंट हैं वो अपनी मर्जी से इसका इस्तेमाल ना करें, या फिर जो महिला अपने बच्चे को स्तनपान कराती हैं वो भी अपनी मर्जी से इसका इस्तेमाल ना करें। अगर ये इस्तेमाल करना चाहती हैं तो पहले डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद इस्तेमाल करें, या फिर अगर डॉक्टर उन्हें देते हैं तो इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए अब जानते हैं इससे होने वाले benefits. दोस्तों, अगर किसी को दस्त लग रहे हो, बहुत ज़्यादा वो दस्त से परेशान हो गए हों, अगर आपको कभी भी दस्त लगे तो आप, आप ओ आर एस का पाउच मेडिकल स्टोर से ज़रूर लें और उसे लेने के बाद एक लीटर पानी में घोलकर उसे जब भी प्यास लगे तब उसका इस्तेमाल आप करें। और ये जो दवा है वो भी इसके साथ आप ले सकते हो तो आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा और आपके दस्त बंद हो जाएंगे। और अगर किसी के मसूड़ों में किसी प्रकार की दिक्कत हो तो ये मसूड़ों में भी चलाया जाता है, मसूड़ों से ब्लड वगैरह आना, किसी भी तरीके की प्रॉब्लम हो उसे भी ये ठीक करता है। साथ साथ मैं आपको बता दूं, अगर किसी के पेट में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो या फिर आंतों में इन्फेक्शन हो उसे भी ये ठीक कर देता है। और अगर किसी को यूरिन इन्फेक्शन हुआ हो तो ये यूरिन इन्फेक्शन को भी ठीक करता है। या फिर किसी को लेटरिन करते वक्त ब्लड आ रहा हो, पेचिस जैसी सिचुएशन बन गई हो जिसे आँव भी कहते हैं, तो अगर ऐसी दिक्कत है तो उसमें अगर आप इसे इस्तेमाल करते हो तो उसे भी ये ठीक कर देता है। दोस्तों वैसे तो इसके और भी कई काम हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं जो मेन मेन काम था वो मैंने आपको बता दिया, तो इसमें ये ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ इससे होने वाले साइड इफ़ेक्ट। दोस्तों जब आप इस टैबलेट को लेते हो और आपको उल्टी सा मन या उल्टी होने लगे तो समझ लीजिए आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको चक्कर आने लगे या फिर सिर में दर्द होने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको नींद ना आने की प्रॉब्लम हो, नींद ना आए तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब कोई दवा सूट ना हो तो तुरंत आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। कोई भी दवा यूज़ करने से पहले आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवा यूज़ ना करें। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.